हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे कारोबार करते हुए Chambal fertilisers and chemical limited के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 304.90 इसकी करंट प्राइस चल रही है और स्टॉक में लगभग आज के दिन में हमें 3.28% जो है गिरावट भी देखने को मिल रही है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 516 है और इसका 52 वीक लो 260.80 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो के एंड में हम इसका फ्यूचर और ऑप्शंस में आप कैसे काम कर सकते हो इन सारे पॉइंट्स पे भी जो है डिस्कशन करने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, मैंने जो है एंजल वन में लॉगिन कर लिया है। चार्ट का टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में हमने जो है इसको सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे के साइड में 303 का जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल इसमें बन चुका था। यहाँ से जो है हमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल चुकी थी, लेकिन फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेकडाउन देखने को मिला। फिर ब्रेकडाउन के बाद में अगेन ब्रेकआउट हुआ, फिर बाद में जो ये पहले सपोर्ट था फिर वो रेजिस्टेंस बन गया था, फिर अगेन जो है सपोर्ट का काम कर रहा है। मतलब कि यहाँ पे जो है स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर सपोर्ट लेके हमें ऊपर की ओर बाउंस होते हुए दिखाई दे रहा है। और आज के दिन में अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट तीन परसेंट से ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन स्टॉक जो है एग्जैक्टली सपोर्ट लेवल पर आकर खड़ा हो चुका है। अगर से इनकेस हमें जो है यहाँ से ब्रेकडाउन देखने को मिल जाता है तो हमें यहाँ से कंटिन्यू सेलिंग देखने को मिलेगी और भी, और हमें यहाँ तक कि नीचे के लेवल अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगर से यहाँ पे सपोर्ट लेके हमें कल के दिन में यहाँ से कोई ग्रीन कैंडल बन जाती है तो हमें अगेन जो है इसमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल सकती है। मतलब कि स्टॉक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आज के दिन में कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक करते हैं इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करेंगे तो current price is less than the intrinsic value. इसकी करंट प्राइस जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। R O E versus F D rate की बात करेंगे तो स्टॉक में जो है बैंक एफडी रेट से भी अच्छे रिटर्न हमें जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड की बात करेंगे तो स्टॉक में बहुत ही अच्छा और अट्रैक्टिव डिविडेंड देखने को मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone. मतलब आप यहाँ से एंट्री प्लान कर सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में जो है नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और या स्विंग ट्रेड के लिए, तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री बनानी होती है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो ईयर बाय ईयर कंपनी की बहुत ही अच्छी ग्रोथ हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को भी ज़रूर लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट।
फोर एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे एंजल वन के मोबाइल एप्लीकेशन में, वहाँ से मैं आपको बताऊंगा इसके फ्यूचर और ऑप्शंस में आप कैसे काम कर सकते हो। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए।
दोस्तों अब हम आ चुके हैं एंजल वन मोबाइल एप्लीकेशन में। सिंपली हमें यहाँ से वॉच लिस्ट में आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में आ जाओगे, यहाँ पे ऊपर के साइड में आपको सर्च बॉक्स दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे हम स्टॉक का नाम टाइप कर लेंगे, जैसे कि हमें टाइप कर लेते हैं चंबल फर्टिलाइजर्स। देखिए देखिए दोस्तों, यहाँ पे ऊपर के साइड में स्टॉक का नाम आपको दिखाई देने लगा है। इस पे हम टैप कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे इस पे टैप कर लोगे, यहाँ पे जो है आपके सामने कैश, फ्यूचर और ऑप्शन के सारे चीज़ें यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देने लगेंगे। अभी देखिए हमें यहाँ पे हमने तो अभी जस्ट स्टॉक का एनालिसिस यहाँ पे चार्ट पे टेक्निकल कर लिया है, तो अब हम यहाँ पे फ्यूचर और ऑप्शंस का डिस्कस कर लेते हैं। अभी सबसे पहले हम यहाँ पे फ्यूचर्स देख लेते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे आपको थ्री मंथ्स के जो है यहाँ पे फ्यूचर के ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि इसी मंथ का एक्सपायरी का मतलब कि ट्वेंटी नाइन दिसंबर 2022 का जो है यहाँ पे एक्सपायरी का इसी मंथ का दिया है। उसके बाद में नेक्स्ट मंथ का है और उसके बाद में नेक्स्ट मंथ, मतलब कि दिसंबर, जनवरी और फरवरी, थ्री मंथ्स का जो है आपके पास ऑप्शन है। आप यहाँ पे जो है फ्यूचर में इसमें से कोई भी सिलेक्ट करके उसमें कर लेते हैं, कर ले सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे जो है ऊपर के साइड में इसी मंथ का ले लेते हैं। हमने इस पर सिंपली एक बार टैप करेंगे। टैप करने के बाद में ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जो है हमने इसको ऐड कर लिया है। अगर आप यहाँ पे इसको अगेन एक बार टैप करेंगे तो यहाँ पे जो इसका आप इसका चार्ट भी देख सकते हो। हम इसके चार्ट के ऊपर टैप कर लेते हैं। जैसे ही आप इस पर चार्ट पे टैप कर लोगे, यहाँ पे जो है इसका चार्ट ओपन हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे फ्यूचर्स में भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर आ चुका है। प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहेगी कि यहाँ पे सपोर्ट लेके ये ऊपर की ओर हमें बाउंस करता हुआ दिखाई दे सकता है। सिंपली अगर आपको बाय करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ से ही बाय कर सकते हो। अगर आपको बाहर से बाय करना है तो आप यहाँ पे ही आके बाहर के साइड से वॉच लिस्ट में से ही आप यहाँ पे सिंपली अगेन इसी के ऊपर टैप करके जो है आपको यहाँ पे बाय का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे बाय पे ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। अभी हम डिस्कस करते हैं ऑप्शन का, तो अगेन सेम हम स्टॉक का नाम टाइप कर लेंगे, पहले ही हमने टाइप करके रखा है। तो यहाँ पे जो है अगेन इसे ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके सामने इसका ऑप्शंस नीचे के साइड में दिखाई देने लगेंगे। अगर आपका व्यू बुलिश रहेगा इसके अंदर तो आप सी ऐड कर लेंगे, अगर आपका व्यू इसके अंदर बेरिश रहेगा तो आप पीई को ऐड कर लेंगे। सी यानी कॉल होता है, पी यानी कि पुट होता है। जब भी स्टॉक की प्राइस अगर से बढ़ जाती है तो सी की प्राइस भी बढ़ जाती है, और स्टॉक की प्राइस अगर घट जाती है तो हमारा पुट का प्राइस जो होता है वो बढ़ जाता है। तो हमारा व्यू तो इसमें बुलिश है, तो हम जो है सिंपली इसका सी को ऐड कर लेंगे। अगेन इसी पे टैप करने के बाद में हमारे वॉच लिस्ट में ये ऐड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे चंबल फर्टिलाइजर्स जो है यहाँ पे हमने सी ऐड कर लिया है। 29 दिसंबर 2022 सी 310 का जो स्ट्राइक प्राइस हमने सेलेक्ट कर लिया है। करंट प्राइस की बात करेंगे तो 6.80 इसकी करंट प्राइस यहाँ पे चल रही है। सिंपली इसके ऊपर टैप करके आप इसका चार्ट भी देखना चाहते हो, जैसे आप फ्यूचर का चार्ट देखा, इसका चार्ट भी यहीं से देख सकते हो। अगेन हम यहाँ पे चार्ट पे टच करेंगे तो आपके सामने जो है इसका ऑप्शन का चार्ट दिखाई देने लगेगा। करंट प्राइस की बात करें तो 6.90 इसकी करंट प्राइस चल रही है।
अभी देखिए आप अगर आप इसको बाय करना चाहते हो तो अगेन इस पर टैप करेंगे, यहाँ पे बाय का ऑप्शन दिया हुआ है, आप बाय पे टच करके ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। <coughs> देखिए दोस्तों, वीडियो जो है educational पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने financial adviser से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।